देखते हैं हम लोग एक साइस 27 इंडी का 16 नमबर कोश्चिन 16 नमबर कोश्चिन हम लोग उसका कहा जार write the vector equation of each of the following lines and hence determine the distance between them मेरे पास दो lines की Cartesian form में equation दी हुई है पहला line है मेरे पास x-1 by 2 is equal to y-2 by 3 is equal to z plus 4 by 6 और दूसरा line हमारे पास x-3 by 4 is equal to y-3 by 6 is equal to z plus 5 by 12 अच्छा सबसे पहले हम लोगों को इसको vector form में लिखना होगा तो इसको मैं lambda के बराबर assume कर लेता हूं इसको मैं mu के बराबर assume कर लेता हूं मेरे पास x कितना हो जाएगा 2 lambda plus 1 यहां से y कितना हो जाएगा 3 lambda plus 2 और यहां से z कितना हो जाएगा 6 lambda minus 4 यहां से x कितना हो जाएगा 4 mu plus 3 y कितना हो जाएगा 6 mu plus 3 और यहां से z कितना हो जाएगा 12 mu minus 5 अच्छा अब मेरे पास पहला line का equation क्या हो जाएगा यहाँ 1,2,-4 प्लस लंड़ा टाइमस अफ कितना 2,3,6 2,3,6 और दूसरे लेंग की एक्विशिन क्या हो जाएगी मेरे पास 3,3-5 3,3-5 प्लस म्यू टाइमस अफ कितना 4,6 और 12 कितना 4,6 और 12 अब दिखना यहाँ पर कैच है कैसा कैच है सरे प्लस 2 म्यू यहाँ पर 2,3,6 अच्छे यहाँ सर्फ 2 कॉमन लेने से आपको क्या फाइदा होगी आपने क्यों लिया 2 कॉमन देखो सबसे पहले तो मैंने 2 कॉमन इसलिए लिया क्योंकि मेरे पास यहाँ बाहर में कॉंस्टेंट था यहाँ बाहर में कॉंस्टेंट है इसमें से मैं अंदर में से कोई भी चीज बाहर नहीं ले सकता था क्योंकि पहले से यह सिंप्लेस्ट फॉर्म में अगर इसमें से मैं 2 कॉमन ले लूँ तो यह सिंप्लेस्ट फॉर्म में आएगा इसलिए मैंने 2 कॉमन लिया formula क्या होता है sorted distance का formula होता है a2 vector minus a1 vector cross b vector by b vector का magnitude अब यह a1 यह रहा a2 निकालते हैं a2 vector minus a1 vector यह हो जाएगा 3 minus 1 2 3 minus 2 1 minus 5 plus 4 ही हो जाएगा minus 1 ठीक है तो अब निकालते हैं a2 vector minus a1 vector cross b vector अब यह कितना होने वाला है मेरे पास यह होने वाला है I, J, K यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, 2, 1, minus 1, यहाँ पर कितना है, 2, 3, 6 अच्छा, अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ, I cap यह हो जाएगा, 6 plus 3, यानि की 9 हो जाएगा, minus J cap 12, plus 2, यानि 14 हो जाएगा, plus K cap, यहाँ पर 6, minus 2, यानि की 4 हो जाएगा, देखना है यहाँ पर, यह हो जाएगा, 9 I cap, minus 14, J cap, plus 4 K cap, अब देखते जारा, इसका हम लोग मैंनिटूट पर निकाल लेते हैं, इसका मैंनिटूट अगर हम लोग निकाल लें, A2 vector, minus A1 vector, cross B vector का मैंनि 4 K cap, 16, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, अब इसको मैं अगर solve करो तो यहाँ लिख सकता हूँ, कितना हो जाएगा, यह 3, और यहाँ 9, और 293 हो जाएगा, अच्छा, अब पूट करते हैं, यह मेरे पास कितना हो गया, उपर में, root over 293, अब ज़रा B का भी magnitude निकाल लेते कहा गया भी, इसका magnitude निकालते हैं, यह कितना हो गया, B का magnitude यहाँ निकाल लेते हैं, जगह नहीं यह इसलिए, 4 plus 9 plus 36, तो साब साब दिखरा है भाई साब, root over 49, यह यह 7 हो गया, यह मेरे पास answer जो होगा, वह यह होगा, अंटर root 293 by 7, अब देखते हम लोग 17th number question, 17th number question में क् write the vector equation of the following lines and hence find the softest distance between them, मेरे पास 2 line के equation दिए होगी है, लेकिन Cartesian form है, पहली line के equation है, मेरे पास x minus 1 by 2 is equal to y minus 2 by 3 is equal to z minus 3 by 4, और दूसरा है, मेरे पास कितना, x minus 2 by 3 is equal to y minus 3 by 4 is equal to z minus 5 by 5, इसको में lambda गरावर रेजिम करता हूं, इसको में मुट करावर रेजिम करता हूं, x कितना ह होने वाला है, मेरे पास 2 lambda plus 1, y कितना होने वाला है, मेरे पास 3 lambda plus 2, z कितना होने वाला है, मेरे पास 4 lambda plus 3, यहां से मेरे पास x कितना होने वाला है, 3 mu plus 2, y कितना होने वाला है, मेरे पास 4 mu plus 3, और यहां से z कितना होने वाला है, मेरे पास 5 mu plus 5, अब मैं पहले line के equation दिखता ह 3-4-5 3-4-5 अब देखना अब देखो सबसे इंप्पररेंट बात इससे पहले वाले कुश्चन में मेरे पास दोनों लाइन से पॉर्मुला होता है सॉटर जिसन का फॉर्मुला होता है a2 vector minus a1 vector dot b1 vector cross b2 vector by b1 vector cross b2 vector का magnitude अब ये रहा a1 ये रहा a2 ये रहा b1 ये रहा b2 निकालते हैं सबसे पहले क्या a2 vector minus a1 vector ये कितना हो जाएगा मेरे पास 2 minus 1 1 3 minus 2 1 और 5 minus 3 2 ठीक है ना सही है अब देखो अब निकालते हैं आमनों b1 cross b2 b1 cross b2 ये क्या हो जाएगा i j k यहाँ पे कितना 2 3 4 यहाँ पे कितना 3 4 5 ठीक है। i cap 15 minus 16 माईनस वन हो गया 10 और माईनस 12 माईनस 2 हो गया प्लस k cap यहाँ पर कितना हो गया भाई साब 8 minus 9 minus 1 हो गया य fifteen minus i cap यहाँ पर कितना हो गया प्लस 2 j cap minus k cap अब जोना इसका magnitude में निकाल लेते हैं अलगे हाथो magnitude कितना हो जाएगा इसका magnitude यह हो जाएगा मेरे पास minus 1 का square 1, 2 का square 4 और minus 1 का square 1 यान की यह हो गया मेरे पास कितना root over 6 अब यहां put करते हैं यहां put करते हैं इसको यह कितना है मेरे पास 1,1,2 यह कितना है मेरे पास माइनस 1,2 माइनस 1 और यहाँ पर मेरे पास कितना हो जाएगा रूट अवर 6 और यह बाहर यहाँ मॉड है ठीक है यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा माइनस 1 प्लस 2 और यह होगा माइनस 2 ठीक है न और यहांपे इतना होगा है मेरे पास rootsover 6 इससे एकटके यह ओगा है नीचे multiply divided करू viral तो यहां पर हो जाए Bye-bye moreHHHH 보고 मैं भी multiply कट धू 115 तो यहांपे हो जाएका यहांपर मैं लिखता हूँ side में Его से ए boliger ते अगला कोशन अगले वीडियों